नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है करंट चाचा के इस एपिसोड में। आइए देखते हैं आज की Current Affairs में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट रहा होगा। खैर, चालू करने से पहले आपको बता दें कि बहुत ही खुशी भी हो रही है और कहीं ना कहीं बैलेंस भी रखना, क्योंकि कुछ लोग का नहीं भी हुआ, तो काफ़ी अच्छा रहा है रिजल्ट और काफ़ी लोगों ने, आपने देखा ही कल से चल ही रहा है ये, सो कहीं ना कहीं हम लोग का भी जो थोड़ा छोटा मोटा एसोसिएशन होता है वो भी देखने को मिलता है। आप सारा 99% तो आपका ही होता है योगदान, 1% में भी अगर कहीं भाग्य हम लोग को मिल जाए तो ठीक है, कई बार हम लोग उसको बोल देते हैं। और ये वही है, कहीं ना कहीं 1% थोड़ा पॉइंट परसेंट जो हम लोग का छोटा सा रहता है कि हाँ ये कर लीजिए, ऐसा कर लीजिए, बस उतना ही है। बाकी सारा हार्डवर्क और बाकी सब कुछ आप ही का रहता है, लगन वो मेहनत वो सब आप ही की रहती है। और हम उम्मीद कर भी रहे हैं कि जब आप ये 2023 का prelims देंगे या 24 का देंगे या 25 का देंगे, उसके बाद में भी आप इसी मेहनत के साथ लगे रहेंगे। तो आइए, आप सभी का स्वागत है इस सेशन में। अ, उम्मीद है आप लोगों तक आवाज़ जा रही होगी। I hope you can hear me out. Very good morning and जय हिंद टू ऑल ऑफ यू। हाँ, क्लास स्टार्ट हो गई, वो थोड़ा ओवरलोड हो गया था, लाइट इलेक्ट्रिसिटी का थोड़ा दिक्कत था, अभी ठीक है। तो we have got 1 out of every 3 selections in UPSC CSE 2022, and I think अभी ये नंबर बढ़ेगा क्योंकि अभी ऑफलाइन चीज़ें भी चालू हो गई हैं, plus we are trying to work on the content also along with you. काफ़ी चीज़ों पे हम लोग वर्क कर रहे हैं। ये नंबर अभी बहुत अच्छा इसलिए जाएगा क्योंकि we are trying to do lot of efforts into magnitude of things. खैर, चालू करते session with a very positive thing. कहा जाता है ना मातुः पर दैवतम। अगर सबसे बड़ा देवता है या अगर उस पॉजिटिव एनर्जी को देखना है, कोई आपसे पूछे कि क्या भगवान देखा है, बोले हाँ देखा है। किसमें है? पेरेंट्स में है, जो आपके लिए सब कुछ कर रहे हैं उसी में है। तो कई बार आप लोग को कोई बहुत बड़ी एनर्जी नहीं ढूंढनी है, आसपास की एनर्जी ही ढूंढनी है और वही सबसे बड़ी एनर्जी साबित भी होगी आपके लिए। चलिए चालू करते हैं। Good morning everyone, and this is the first topic that I am going to start with, India Australia. अच्छा, आप देखिएगा, लोकप्रियता तो वाकई में है। इंडिया से ही जब honourable prime minister went to America, you remember Howdy Modi, that was an event, पूरा भरा स्टेडियम एकदम, और उसमें हम लोग का गूंज रहा है आवाज, भारत माता की जय, वंदे मातरम, भारत माता की जय। तो एक बात तो कहीं ना कहीं समझ में आती है that it is our people that have become so important. Our people, when I say it's demography, it's your populace, the diaspora, and it has become so important that जब वो बाहर जाके रहते भी हैं तो भी ऐसा नहीं कि अलूफ में रहते हैं, वो सबको वहां पे साथ लेके चलते हैं। ये कल्चर है। तो आप अगर पिछले कुछ साल में देखिए तो इंडिया जब अमेरिका भी गया तो वहां भी आप देखिए वाकई में क्या welcome था और कितने लोग वहां इकट्ठा हुए। इंडिया ऑस्ट्रेलिया भी है तो भी कितने ही लोग दिखते हैं। And India when it goes to Europe also, in any country there are people around there. UK खुद ही इस समय आप समझ सकते हैं क्या रिश्ते हैं।
तो we have set almost few things जहां पे ये कमाल जो हो रहा है वो हमारे culture, tradition and the populace that has learned all this, they have gone out and they have made lot of, uh, involvement of themselves into the policies there, economy there, और हर जगह वो इंपॉर्टेंट हो गए हैं। इसीलिए जब हमारे कोई नेता वहां जाते हैं तो उनका वहां पे लोकप्रियता ऐसे भी बढ़ जाएगी। तो हमारे नेता की लोकप्रियता क्यों है? क्योंकि आपने बनाई है। अब यहीं पे अगर मान लीजिए पपुआ न्यू गिनी के प्रेसिडेंट हैं, अब वो चले जाए अमेरिका, तो खुद ही जहां पे कुछ लाख लोग रह रहे हैं तो उनका आप नहीं इमेजिन कर सकते कि उनका डायस्पोरा अमेरिका में भी रहेगा, यूके में भी रहेगा, ऑस्ट्रेलिया में भी रहेगा, ऐसा आप इमेजिन नहीं कर पाएंगे। पर हमें क्या फायदा है, we have got the demographic dividend and we have got that people, the strength of the population. इसीलिए पॉपुलेशन को बहुत बड़ा हथियार भी माना गया है, क्योंकि जहां पे, जहां पे हम लोग, वी आर देयर, having, अब तो बहुत मतलब 140 करोड़ तो हम लोग ऐसे लेते हैं, पर अभी सेंसस आएगा तो शायद कुछ नंबर्स और बढ़े हुए देखेंगे। तो जब इतना नंबर हम लोग का है और इसमें से कुछ लोग बाहर रह रहे हैं, they are trying to contribute. और ऑस्ट्रेलिया से तो बिल्कुल मतलब अब हमारे संबंध अगर आप देखें, थोड़ा सा इसको अगर कंपेयर करें कुछ चीज़ों से हम, तो लगभग इंडिया इस समय एक अलग राह पे है। अगर आप देखें, here we have got your USA, here we have got your Australia, और यहाँ पे जापान, जिससे कि आपकी दोस्ती काफी अच्छी रहती है। तो कहीं ना कहीं we are trying to put in the efforts कि हम जो वेस्ट आइडियोलॉजी या वेस्ट को बहुत ज्यादा नहीं फॉलो करना चाहते थे, आज उसी वेस्ट में हमारी लोकप्रियता है, आज उसी वेस्ट में लोग हमें जानते हैं, हमें पूछना चाहते हैं। तो ये बहुत बढ़िया पॉइंट निकल के आ रहा है that west that we have always ignored या we never wanted to follow this western ideology, आज वो वेस्ट हमें देखना चाहता है, वो वेस्ट हमें पकड़ना चाहता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट, हम इससे मैसेज लेके जाएंगे that the west wants India, wants India to be there with them. West wants India without losing its identity, without losing its culture symbol. We want, West want India to be there with them. इसीलिए जब यहां जाते हैं तो यहां भरमार के एकदम लोकप्रियता, ऑस्ट्रेलिया, जापान और इवन यूरोप। पर अपने ही घर में तो सबसे बड़ी ट्रबल होता है। आप बाहर के लोगों को तो फिर भी समझा लेंगे, पर अपने ही घर में ट्रबल रहता है। और अपने घर की जब हम बात करें तो हम पूरा नेबरहुड की बात कर रहे हैं। हमारे नेबरहुड में इन चीजों को लोग समझते कम है। अमेरिका समझ रहा है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, ये नहीं समझ पा रहा। तो हमारा जो कॉन्फ्लिक्ट इस समय चल रहा है कि हम आसपास की चीजों को मैनेज बहुत अच्छे से नहीं कर पाते हैं, पर दूर की चीजें हम बड़े अच्छे से मैनेज कर पा रहे हैं। यहां पे हम पूरा मैनेज कर पा रहे हैं, लोकप्रियता बढ़ रही है हमारी। तो कहीं ना कहीं we are having our, uh, sort of, uh, population as a boon for us and they are working for us. पहली चीज, ठीक। अब इंडिया ऑस्ट्रेलिया को जब आप देखेंगे तो यहाँ काफी चीज होने वाली है, हो भी रही है। डायस्पोरा के लिए वहां पे मेगा इवेंट भी हो रहा है, एक जगह का नाम तो वहां पे लिटिल इंडिया भी रख दिया गया। खैर इससे प्रश्न नहीं बनेगा, प्रश्न आपके पास ऑलरेडी लिखा हुआ है इंडिया ऑस्ट्रेलिया के थीम में।
हम लोग क्यों आखिर ऐसे लोगों से या ऐसे देशों से मिलते हैं? आप समझ सकते हैं प्लूरलिस्टिक सोसाइटी, डेमोक्रेटिक मॉडल, तो आइडियोलॉजी अगर मिलेगी तो आप क्या करेंगे? फ्रेंड शोरिंग। आप क्या करेंगे? फ्रेंड शोरिंग। आपको एकदम फ्रेंड शोरिंग लगने लगता है कि हाँ ये तो देखो मेरा डेमोक्रेटिक दोस्त है। India is one of the top sources of skilled immigrants to Australia as per 2021 census. 9.76, ये वहां का है, 9.76 lakh people in Australia reported their ancestry as Indian origin. अरे बहुत लोग जाके बस रहे हैं, बल्कि ऑस्ट्रेलिया में तो लोग यहां से जो कर सकते हैं वो यहां से जाके वहां रह रहे हैं, वहां का सिटीजनशिप ले लिया है, they are living happily and they are even calling अपना पेरेंट्स, अपना रिलेटिव सबको वहीं बुला के पूरा बसा लिए हैं। वहां आपको लगेगा ही नहीं, कुछ कॉलोनीज वहां पे ऐसी लगेगा ही नहीं कि हम बाहर रह रहे हैं, लगेगा एकदम भारत में ही रह रहे हैं। Both are the members of Quad, Commonwealth, Indian Ocean Rim Association, ASEAN Regional Forum, Asia Pacific Partnerships on Climate and Clean Development and have participated in the East Asia Summits. हमारा पार्टिसिपेशन भी इंडिया ऑस्ट्रेलिया का देखेंगे तो लगभग मैरीटाइम से लेके स्ट्रैटेजिक से लेके लगभग आप देख सकते हैं climate and clean development, everywhere we are there. Both countries have also been cooperated as members of the five interested parties in the World Trade Organization context, and Australia is an important player in Asia Pacific Economic Cooperation, APEC. और हमारा भी मेंबरशिप ये सपोर्ट करता है एपेक में, ये चाहता है supports India's membership of the organization. तो Australia India has been having a good relationship and has been moving forward with trade की बात करें अगर तो लगभग अगर आप समझे Australia is the seventeenth largest trading partner of India and India is Australia's ninth largest trading partner. कितना ट्रेड है ये आपको याद रखना, हम लोग ने शायद 30 बिलियन डॉलर के आसपास लिखा होगा, आपका ये ऑलरेडी लिखा हुआ है नोट्स में, आपका नोट्स में लिखा होगा 27 से 30 बिलियन डॉलर के आसपास अभी ये नंबर चल रहा है। I hope we have written this. देखिए हमें बस फैक्ट याद रखना है, 27 से 30 बिलियन डॉलर की चीजें हैं जो हमारे बीच में है, बाकी हमारे बीच में डील्स हुई हैं, इकोनॉमिक कोऑपरेशन हुए हैं। एकता के बारे में आपको पता है, we are trying to increase lot of comprehensive economic partnerships that are going to be signed India Australia के बीच में। अच्छा अभी इकोनॉमिक भी चलने वाला है 28, हाँ तो वही है ना, मतलब 27 से 30। देखिए कभी एक नंबर याद मत रखिए, 27 से 30 ऐसे याद रखेंगे ना कि अच्छा कितना इंडिया ऑस्ट्रेलिया से ईस्ट में है, 27 से 30। अब उसके बीच में अगर आप 28 लिख देंगे तो भी एग्जामिनर थोड़ी ना काट पाएगा, 30 भी लिख देंगे तो थोड़ी ना काट पाएगा, because I use the word approximately 30 billion dollar, capacity क्या है 50 बिलियन डॉलर, और इसको भी अभी हम बढ़ाएंगे, ठीक है। So this is what is the framework of our India Australia relationship. Diaspora, maritime, groupings, हर जगह हमें लगभग इसका सहयोग मिलता है। और अभी आने वाले समय में अभी एडिटोरियल्स आएंगे एक दो, तो हम इसको और बेहतर तरीके से भी देखेंगे, बट अभी I feel this India Australia has become a very good symbol. अच्छा चाहिए क्यों, चाहिए क्यों, why do we need India Australia to be having a good relationship? सबसे बड़ी बात है हमारा एक बहुत बड़ा इंडो पैसिफिक जो रेल्म है, इसमें हमें इसका साथ चाहिए। We can not trust America that much, Australia थोड़ा बहुत उससे तो बेटर ही है। काउंटर चाइना, काउंटर चाइना, Science and technology और रिसर्च एंड डेवलपमेंट, ट्रेड अच्छा कर सकता है, स्कोप है 50 बिलियन डॉलर का in the next 5 years. Diaspora के लिए we want this to be good. India Australia इसलिए भी हमें ठीक से चाहिए क्योंकि हमें दिखता है यूएन में हमें अपना सपोर्ट चाहिए ऑस्ट्रेलिया का, वी नीड सपोर्ट। ऑस्ट्रेलिया का डिजास्टर मैनेजमेंट क्योंकि सुनामी से फाइट करता रहता है, we also want some research, we want some research. Environment के लिए डील्स चाहिए। और सबसे बड़ी बात इंडिया ऑस्ट्रेलिया का अगर आप देखें, रिसोर्सेज, जिसमें यूरेनियम भी है, लिथियम भी है, यूरेनियम भी है, लिथियम भी है। और इसलिए हमें चाहिए कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया इसलिए इंपॉर्टेंट है संबंध, क्योंकि हमें हर चीज में मेहनत करनी होगी। रिसोर्सेज मैरीटाइम भी हो सकते हैं, लिथियम भी हो सकता है, यूरेनियम भी है, ऑलरेडी कॉपरेशन डील तो साइन हो ही चुका है। तो ये सब हमें फायदे हैं जो हम इंडिया ऑस्ट्रेलिया से दुनिया को दिखाना चाहते हैं। I hope it is fine with all of you. चलेगा, डन। तो दिस इज इंडिया ऑस्ट्रेलिया का थीम जो ऑलरेडी हम लोगों ने लिख रखा है, एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। जो लोग नए जुड़ते जा रहे हैं प्लीज एक बार अपना ईमेल आईडी हमें भेज दीजिएगा। अभी after prelims I will give you that digitalised notes, उससे आपको बेहतर रहेगा। 2+2 dialogue, yes of course, 2+2 dialogue बहुत बढ़िया, 2+2 डायलॉग भी है, ठीक है। मतलब जैसे डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर मिलेंगे हमारी तरफ से भी और उनकी तरफ से भी डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर मिलते रहेंगे, तो 2+2 डायलॉग भी हमारे बीच में चलता रहता है। आइए, इंडिया गिव्स बांग्लादेश की rail infra. This theme is your India neighbourhood. India neighbourhood का थीम आपने बनाया होगा। हम लोग अब सारा को क्लब कर देंगे, जितना हम लोग ने इंडिया, अफगानिस्तान, श्रीलंका सब बनाया, सबको क्लब कर देंगे और उसमें हम लोग लिखेंगे। जैसे इंडिया बांग्लादेश उस थीम में एक जगह रहेगा, ठीक है, उस थीम में एक जगह रहेगा। तो when we talk about India and Bangladesh, I think बहुत सारा रिश्ता भी हम आपको बताएँगे। अभी क्या पहले न्यूज क्या है, हम लोग इनको क्या दे रहे हैं, कुछ लोकोमोटिव्स दे रहे हैं। So we have offered them 20 broad gauge locomotives. 20 broad gauge मतलब रेलवे का जो ट्रैक होता है, 20 लोकोमोटिव्स हमने उनको दिया है। हमने उनको यह भी ऑफर किया कि आप हमारा आईटी सिस्टम जो है, पीएम गति शक्ति के तहत जो लॉन्च हुआ था आईटी सिस्टम, जिससे हमें पता चलता है कितना रिवर है, कहां पे फॉरेस्ट है, कहां से ट्रैक निकले, ये सब भी हम उनको दे सकते हैं। सैटेलाइट इमेजरी के थ्रू ये सब भी हम उनको दे सकते हैं। तो हम लोग लगभग बांग्लादेश से अच्छा कोशिश तो कर रहे हैं that we have some sort of good relationship. तो समझते हैं कि सिर्फ ये लोकोमोटिव एक कैपेसिटी डेवलपमेंट का एक तरीका हो सकता है, पर इसके अलावा भी हमारे बीच में काफी चीजें हैं। ज्योग्राफिकल प्रॉक्सिमिटी है, और ज्योग्राफिकल प्रॉक्सिमिटी होने के कारण बांग्लादेश का अगर आप देखेंगे has made it one of its biggest trading partners.
The geographical proximity of India to Bangladesh has made it, has made it one of its biggest trading partner. Bangladesh is the sixth largest trade partner to India, and India has provided duty-free, quota-free access to Bangladesh on all tariff lines except tobacco and alcohol. तो अब ट्रेड होगा आसपास में, तो आपको तो ऐसे भी पता है कि साफ्टा के तहत, South Asia free trade agreement के तहत हम लोगों ने कोशिश की थी कि border free, quota free, duty free हम लोग ट्रेड कर सके, जिससे इनका ट्रेड भी बढ़े। बायलेटरल ट्रेड का कहीं बात करेंगे तो we have got somewhere around 18 to 20 billion dollar, 18 to 20 billion dollar का कहीं ना कहीं अभी हमारे बीच में ट्रेड हो रहा है, 18 टू 20 बिलियन डॉलर। और ज्यादातर अगर आप देखेंगे तो ये एपरल्स में है, मतलब जो बुनाई का सेक्टर है, कपड़ों का सेक्टर है, उसमें ज्यादातर होता है। तो 18 टू 20 बिलियन डॉलर्स है। बॉर्डर हाट्स भी लगते हैं हमारे यहाँ पे, आप समझ सकते हैं बॉर्डर हाट्स लगते हैं ताकि वहां पे भी कल्चर जो ग्रो कर रहा है दोनों तरफ का वो एक जैसा ही है लगभग, वो उसका भी हम लोग समर्थन करते हैं। We have got local populace there कि आप भी अपना इकोनॉमिक रिवाइवल करो, अच्छे से डेवलप करो, तो बॉर्डर हाट्स भी लगाए जाते हैं वहां पे। We have border haats, we have the trade going on, we have 54 common rivers almost shared between us. और इन सब के तहत आप देखेंगे तो गंगा ड्यूरिंग ये आपका गंगा वाटर जो ट्रीटी हुआ था, ये काफी अच्छे से फॉलो किया जा रहा है। Most recently the Kushiyara pact, I think हम लोगों ने कुशियारा पैक्ट पढ़ा है कुछ दिन पहले, I could remember. Kushiyara pact ने भी कुछ ना कुछ हमारी मदद की है, the Kushiyara pact. India and Bangladesh share the biggest border is with Bangladesh only. आपको हमने बताया था बचपन एमबीए कि भारत के जो बॉर्डर्स हैं वो कैसे हैं। बचपन एमबीए में देख लीजिए बीसीपीएन आता है, B is for Bangladesh, then we have China, Pakistan, Nepal, Myanmar, Bhutan and Afghanistan. तो इस हिसाब से हमारे पूरे लेंथ ऑफ द बॉर्डर्स हैं, and we have got Bangladesh having 4096 kilometre of border. और इसलिए अगर हमें अब स्ट्रैटेजिकली भी देखना है तो it is important for us. Transit and trade through waterways have been governed by a long-standing time-tested protocol. Agartala Akhaura rail link will be the first rail route between the Northeast India and the Bangladesh. So we are developing connectivity. अभी हम आएंगे अपने थीम पे, तब हम इसको और अच्छे से डिस्कस करेंगे। एनर्जी सेक्टर कोऑपरेशन है, हम वहां पे भी प्रोजेक्ट लगाते हैं और ट्रांसमि-, ट्रांसमिशन भी होता है इलेक्ट्रिसिटी का। India Bangladesh friendship pipeline project signed in 2018 will connect Siliguri in the West Bengal in India and Parbatipur in Dinajpur district of Bangladesh. तो एनर्जी कॉरिडोर्स भी हमारे बीच में, the friendship pipeline projects. India and Bangladesh have also signed the framework of understanding in the hydrocarbon sector. कोई कमी नहीं है हमारे रिश्तों की। अगर आप बात करें इनसे तो बहुत अच्छे अच्छे रिश्ते हैं, बट नाउ कुछ चीजें हैं जो हम लोग को थोड़ा समझना पड़ेगा। When I talk about India and Bangladesh precisely, जो चीज गवर्न करती है वो क्या है? कनेक्टिविटी।
Connectivity, again we had a civilizational tie, civilizational ties हैं, और इसको हम कोशिश करेंगे कि अपना जैसा हम लोग बनाते हैं उसी में ही लिखें इसको तो बेहतर है। कनेक्टिविटी, सिविलाइजेशनल टाइज, कहीं ना कहीं हमारे ट्रेड economy भी ठीक ठाक है, इनसे रिश्ते, ट्रेड economy भी ठीक ठाक चल रही है, plus support geopolitically, support geopolitically, security की अगर आप बात करेंगे तो सिक्योरिटी का भी एक डायमेंशन है हमारे बीच में, क्योंकि बिल्कुल हमारा नेबर है, सिक्योरिटी का भी एंगल है। कनेक्टिविटी, रेलवे या फिर आप रिवर शेयरिंग का भी बात करेंगे तो वो भी है। हिस्टोरिकल टाई, सिविलाइजेशनल टाई, ठीक है, कनेक्टिविटी है, रिवर शेयरिंग है, रिवर शेयरिंग है, एक्सेट्रा। तो ये हमारे टाइज को बनाते हैं, इंडिया बांग्लादेश टाइज को बनाते हैं। डायस्पोरा लोग रहते भी हैं, आते जाते भी हैं, ट्रांजिट भी चल रहा है और पुराना हमारा कल्चर है। पर कहीं ना कहीं इरिटेंट्स भी हैं। इरिटेंट्स क्या है? सबसे बड़ा है the irritant is the sort of, not much I would say, but the sort of extremism that is seen sometime, some sort of extremism where the people target maybe the minority there और maybe the minority Hindus there, वो टारगेट करते हैं, वो कई बार हमें खर जाता है। तो मे बी कई बार टारगेटेड जो चीजें हैं, the targeted extremism is against our ideology, ये कहीं ना कहीं परेशान करता है। दूसरा है drugs and trafficking through the border, हवाला ट्रांजैक्शंस, हवाला, चाइना एंगल, ये सब कई बार इरिटेंट पैदा करता है इंडिया बांग्लादेश के संबंधों के बीच में। क्रॉस बॉर्डर कई बार हवाला ट्रांजैक्शंस, ड्रग्स ट्रैफिकिंग, स्मगलिंग की जा रही है। चाइना फैक्टर भी एक बहुत बड़ा है क्योंकि चाइना भी वहां पे इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो कई बार बांग्लादेश अपने टोन में बात करता है। और सबसे बड़ा इरिटेंट तो हमारे बीच में जो बना हुआ है वो है रिवर डिस्प्यूट। अब इतनी रिवर अगर शेयर होंगी तो सबका अपना डिमांड भी आएगा। तो रिवर डिस्प्यूट तीस्ता जिसपे सबसे आगे निकल के आती है, तो तीस्ता रिवर डिस्प्यूट भी है, या पूरा अगर आप रिवर डिस्प्यूट देखें तो ये भी है। संप्रीति, हमारे बीच में एक्सरसाइज भी होता है, yes very correct, we have got defence exercise also, defence Sampriti, defence exercise भी है। तो समझिएगा, मतलब हमारे पास काफी हेड्स हैं इंडिया बांग्लादेश रिलेशंस को समझाने के लिए, पर <clears throat> इरिटेंट्स भी अच्छे खासे हैं। और हम लोग यहां पे कोशिश हमेशा कर रहे हैं, the way forward is that we have to develop capacity there. अगर वहां पे आप कैपेसिटी डेवलप करेंगे तो ही फायदा है। दूसरा है, आपको कनेक्टिविटी और अच्छी करनी पड़ेगी। कहीं ना कहीं आपको कन-, अ, जो आपका एक दिल वाला आया था एक पॉलिसी कि आपको कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं है, the Gujral doctrine that came in, आपको कहीं ना कहीं अपने गुजराल डॉक्ट्रिन के नए version which I call as neo Gujral doctrine में जाना पड़ेगा कि मुझे एक्सपेक्टेशन तो नहीं है पर आप दोगे तो मैं ले भी लूंगा।
गुजराल डॉक्ट्रिन बोलता था कि मैं आपको, आप नेबर हो, मैं आपको सब कुछ देना चाहता हूं विदाउट एनी रेसिप्रोसिटी कि आप मुझे कुछ दो। पर अभी नियो गुजराल डॉक्ट्रिन है, कब तक देते रहेंगे, हमारा भी अपना कैपेसिटी है, तो हम आपको देंगे जरूर, आप ले लो। अगर आपको लगता है कहीं से that you want to maybe send us some signal also, we are ready for you, तो कभी दोगे तो हम ले भी लेंगे। तो neo Gujral doctrine also can try to be way forward for India Bangladesh, Bangladesh. तो ये छोटी मोटी चीजें हैं। <clears throat> हवाला ट्रांजैक्शन वो होता है ना कि पैसा आप यहां से वहां भेजते हैं किसी और फॉर्मेट में और वो अलग फॉर्मेट में हमारे यहाँ आ जाता है। तो जैसे आपको मानी कुछ नोट उधर भेजने हैं, वहां से अगर पैसा यहां मंगाना है तो हवाला ट्रांजैक्शन के थ्रू आता है, जो कि मॉनेटरी जो आपका सर्विलांस है उससे अलग रहता है पैसा। तो कैश में वो लोग पैसा वहां से यहां भेज देते हैं, ठीक है। So this is what is India Bangladesh right now. और हम लोगों ने इनको क्या किया है, रेल इंफ्रा पे बहुत हम लोग ने इनकी मदद की है, the rail infra that we are developing there. तो हम लोग इनका कैपेसिटी डेवलपमेंट बहुत टाइम से कर रहे हैं और रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर में मदद भी कर रहे हैं। Plus we are putting up hydroelectric plants there, तो ये भी इनको फायदा ही है हमारे लिए। Establish links with 168 unconnected border village. आपको पता ही है हमारा, अ, थीम इसमें क्या है। We have already discussed under defence theme, हम लोग ने ऑलरेडी इसको डिफेंस थीम में डिस्कस कर रखा है। वही चीज है। अब आपको क्या बार बार एक ही चीज पढ़ेंगे, क्या बोला सुनिए, पिछले छह महीने में, या हम लोग तो खैर तीन चार महीने से कर रहे हैं, 168 अनकनेक्टेड बॉर्डर विलेजेस से अपना लिंक बढ़ाओ। इसका क्या मतलब है, हम लोग वापस से किसको फॉलो कर रहे हैं, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम और विलेज कनेक्टिविटी प्रोग्राम लिखा हुआ है, सब निकालिए अपना। इलीगल इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन, वही हवाला। अच्छा, बांग्लादेश का इशू एक हमारे माइग्रेशन का भी, इलीगल माइग्रेशन, वो भी एक इरिटेंट है, the illegal migrations across the border. तो वो भी याद रखना है हम लोग को कि एक बड़ा, बहुत बड़ा इरिटेंट है कि वहां से लोग इलीगली माइग्रेट करके हमारे यहाँ आते हैं, तो डेमोग्राफी चेंज हो जाता है। That also we have to take care of. चलेगा, तो चलिए आगे देखते हैं। So this is your, uh, security issues में लिखा था क्या हम लोग ने सिक्योरिटी इशू में लिखा है क्या इसको? अच्छा, जो कोई भी बात नहीं, मतलब आप, ये आपका कॉल है, आप, सिक्योरिटी इशू हमारे पास दोनों ही पॉइंट्स हैं, हेड्स हैं, आप एक ही जगह लिखिए। सिक्योरिटी इशू में लिखा है तो वही लिखिएगा, डिफेंस में फिर नहीं लिखेंगे। इसका थीम फिर सिक्योरिटी इशू ही लिखिए, ठीक है। सिक्योरिटी इशू में चलते हैं हम लोग, ठीक है। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। तो सिक्योरिटी इशू में हमारा ये थीम है। तो what is this? This is your vibrant village programme. आइए एक, एक दो झलक फिर से देख लेते हैं। तो क्या है ये? सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है for development of villages on the northern border, thus improving the quality of life of people living in identified, uh, villages. ये सारा वो बॉर्डर एरिया जो चाइना से लग रहा है आप देख सकते हैं will be covered. 2963 villages with 663 to be covered in the first phase. There will not be overlap with the border area development program, कोई ऐसा ओवरलैप नहीं होगा। And the vibrant village action plans will be created by the district administrator with the help of Gram Panchayat. तो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का बस मतलब क्या है, अब इसको हटाते हैं और अपना दिमाग लगाते हैं।
तो I have got my border area और बॉर्डर एरिया पे मेरे विलेजेस हैं। Some have connectivity, some may not have connectivity, some have development, some may not have development. तो मेरा बॉर्डर एरिया को डेवलप करना क्यों जरूरी पड़ रहा है? बिकॉज आई फील चाइना का एडवेंचरिज्म, चाइना का एडवेंचरिज्म। दूसरा क्यों इंपॉर्टेंट है मेरे लिए बॉर्डर एरिया डेवलप करना? This is my security issue. अगर वहां के लोग मेरा मदद करेंगे, हमारा मदद करेंगे, तो सिक्योरिटी वहां की टाइट रहेगी। Third, I want last mile connectivity. इसमें एक ह्यूमैनिटेरियन एंगल भी है कि सिर्फ कनेक्टिविटी सिक्योरिटी के लिए नहीं, लास्ट माइल कनेक्टिविटी भी मुझे वहां इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप करना है, I have to put in development there. तो ये बॉर्डर एरिया के विलेजेस में इसलिए हम लोग को डेवलप करना है because I feel my human development indicators are not good there. Human development indicators मुझे वहां पे अच्छे भी करने हैं, सिक्योरिटी इशू है पर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स भी अच्छे करने हैं। अब यहां पे आप देखिए <clears throat> माइग्रेशन को रोकना, एक्सेलेंट पॉइंट। क्यों डेवलप करना है? क्योंकि वहां से माइग्रेशन हो रहा है, आउटवर्ड माइग्रेशन हो रहा है, इसको हमें स्टॉप करना है। तो हम लोगों ने क्या किया, हम लोग ने चीजें लॉन्च की जैसे वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। इसके तहत वहां पे एक्शन प्लान्स होते हैं। Action plans include including people, giving them some jobs, putting them in some jobs, making infrastructure, ये सब वहां पे चालू हो चुका है। प्लस इसके साथ ही विलेज गार्ड्स के बारे में आपको पता है, the village guards, village guards developing economy there, developing economy there. Now I would like to become some, uh, maybe जैसे अर्थ गंगा आपने सुना है ना, अर्थ गंगा का मतलब क्या है कि गंगा से अपना अर्थ economy ड्राइव करो। I also have this अर्थ ग्राम, अर्थ ग्राम हम बना सकते हैं। अर्थ ग्राम क्या है? अर्थ ग्राम means my policy of earth gram would mean what? Using my village and the niche products of it, I will develop the economy here. Earth gram, जैसे अर्थ गंगा है वैसे अर्थ ग्राम भी हो सकता है। मेरे विलेज का एक खासियत है, ये पेड़ जो मेरे विलेज में सिर्फ लगता है, ये प्रोडक्ट जो मेरे ही विलेज का है, ये स्काई जो मेरे ही विलेज से दिखता है, I will cash upon this, मैं इसको डेवलप करूंगा अर्थ ग्राम को, जिससे वहां के लोग भारत के प्रति और बढ़िया फील करेंगे और टूरिज्म ड्राइव हो सकता है, प्रोडक्ट का ग्लोबलाइजेशन हो सकता है, वो सब हमें इंक्लूसिव का एक कहीं ना कहीं सिग्नल देंगे। तो अर्थ ग्राम को मुझे बढ़ाना है, this is what is my vibrant village programme और एनी सच नेम। तो ये आप ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। So this is the idea for this part, और ये सब आपको पता है, वो कुछ बोल रहे हैं तो आपको पता ही ऑलरेडी कि किसके बारे में। आइए, what counts is seldom counted, how the census data remains under, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हम आपसे डिस्कस करना चाहते थे। इसका थीम जो है वो गवर्नेंस है, थीम जो है वो है गवर्नेंस। आइए इसके तहत हम लोग डिस्कस करते हैं। तो गवर्नेंस का थीम निकाल लीजिए सब लोग, गवर्नेंस का थीम निकाल लीजिए सब लोग, आपके पास लिखा ही होगा।
सेंसस आखिर क्यों किया जाता है? अब देखिए, अभी हम इसके फैक्चुअल में नहीं जा रहे, हम आपको कुछ पॉइंट्स बताना चाह रहे हैं। सेंसस इसलिए किया जाता है कि मेरे पास एक डेटा है और उस डेटा के आधार पे मैं पॉलिसी बनाऊं, उस डेटा के आधार पे मैं पॉलिसी को टारगेट करके इंप्लीमेंट करवाऊं, इसलिए मेरा सेंसस जरूरी है। तो जरूरी क्यों है census? Because I want to make policies. Policies again part of governance. Why I want to make policies? To target the people who need it. जिनको मदद चाहिए उनकी मैं मदद कर सकता हूं। This is my census figure. तो जब मुझे पता चलता है कि अच्छा इस एरिया में इतने लोग हैं, इतनी महिलाएँ हैं, इतने मेल हैं, इतने बुजुर्ग हैं, इतने बच्चे हैं, यहां पे इतना लिटरेसी है, यहां पे सेक्स रेशियो इतना है, तब मुझे पॉलिसी इंटरवेंशन करने के लिए मदद मिलती है। पर over the years it has been felt that कि कहीं ना कहीं इस सेंसस के यूज को लोग समझ नहीं पाए या इस सेंसस को ठीक से यूज नहीं कर पाए। सेंसस बहुत बड़ा हथियार बनता, पर वो लोग इसको हथियार बनने नहीं दिए। क्या रीजंस है, डिस्कस करते हैं। So what counts is seldom counted. जो इंपॉर्टेंट है, what counts, that what is important is seldom referred to, is seldom counted. भाई कास्ट सेंसस, अभी आप जाके कास्ट सेंसस अगर 2021 वाला तो इनफाइनाइट टाइम के लिए उसको छोड़ दिया गया है, इनडेफिनिट टाइम के लिए कि चलो जब होगा देखा जाएगा। पर caste as a thing that should have been included at the very beginning of the things अभी तक भी नहीं हुआ है। अच्छा, कास्ट से मतलब क्या है हमारा, समझिएगा। जब आपको पॉलिसी इंटरवेंशन कहीं करनी होगी तो आपको पता होना चाहिए कि कितने लोग कहां पे रह रहे हैं, कैसे रह रहे हैं और क्या उस जगह उनको अभी भी वो फैसिलिटी चाहिए, सुविधाएं चाहिए। ये बहुत बड़ा मुद्दा है। तो जो मुझे कास्ट सेंसस बहुत पहले कर लेना चाहिए था ताकि मेरा पॉलिसी इंटरवेंशन अच्छा होता, मैं नहीं कर पाया। और कर भी कैसे रहा हूं? पॉलिटिक्स। कर भी कैसे रहा हूं? पॉलिटिक्स। थोड़ा समझते हैं इसके बारे में। The fundamental reason why the census has lost significance is because the data collected are not disseminated on time. Despite the use of technology, the primary reason for this is that the government regulates the release of the numbers based on its calculations of whether or not the census data have the potential to harm political agenda. The government is apprehensive at times कि मैं अगर ये रिलीज कर दूंगा डेटा तो लोगों में ये सिग्नल जाएगा, मेरा पॉलिटिक्स खराब होगा। ये चल रहा है, बिहार में चल रहा है, यूपी में हो रहा है, पूरे अगर आप भारत की बात करें तो इन चीजों पे काफी सेंसिटिव बातें होती हैं। हमें क्या देख, हम डेवलपमेंट देख ही नहीं रहे। मतलब as a political person I am not seeing development. What I am seeing is I want to just have fried that chapati of my politics on this flame of caste etcetera. तो डेटा ही रिलीज नहीं हुए। अच्छा, 10 साल में सेंसस हो रहा है, 2011, 2001, 2021। अब इन सब के बीच में कितना रैपिड चेंज कहां पे हो रहा है किसी को पता ही नहीं।
और आप इतने साल बाद भी अगर डेटा रिलीज नहीं कर पा रहे हो तो बहुत बड़ी दिक्कत है। So your data are not released immediately. तब तक तो दो सरकार आके चली गई, जब तक आपका डेटा आया दो सरकार चलेगी, क्या पॉलिसी क्या पता ही नहीं। सबसे बड़ा प्रॉब्लम है your data is not released, number one. Second, this exercise has been reduced to just a count of the population. It's a great pity. Census-based information was important at a time when there was no alternative way of gauging the dynamics of population change alongside its varied features like employment, education, etc. सिर्फ काउंट देखने के लिए सेंसस करना है तो it's a pity on the idea, on the mindset that maybe these people might be having. Census का यूज ये नहीं था। सेंसस का यूज था कि मणिपुर के इस विलेज में क्या इंप्लॉयमेंट है, कैसा इंप्लॉयमेंट है, उत्तर प्रदेश के इस अर्बन एरिया में कितना इंप्लॉयमेंट है, किस चीज में इंप्लॉयमेंट है, कौन एग्रीकल्चर कौन नॉन एग्रीकल्चर, ये मुद्दा था। हमने क्या बना लिया सेंसस का वेट करने के लिए, कितना नंबर आएगा मेरे पॉपुलेशन का कि मैं चाइना से आगे निकलूंगा कि नहीं। You have and we have reduced the census to only population head count, which was never the idea of census. Census एक पॉलिसी इंटरवेंशन टूल था जिसको हमने पॉपुलेशन हेड काउंट में कन्वर्ट कर दिया। तो दूसरा प्रॉब्लम, पहला है रिलीज नहीं करते डेटा टाइम पे, दूसरा पॉपुलेशन हेड काउंट में बस कन्वर्ट कर दिया है। और हम आपको दिखाएंगे, due to fear of losing intended benefits of various schemes and of losing citizenship this time, lack of education, people fabricate and tend to provide false information. The third challenge is false information. लोग पहुंचे आपके द्वार पे, गेट खटखटाए, सर सेंसस हो रहा है, थोड़ा डिटेल चाहिए। हाँ लिखो, कितने लोग हो घर में? तीन लोग हैं, लिखो दस लोग रहते हैं। सर इनका नाम, इनका नाम, हाँ लिखो लिखो, एक्स वाई जेड सब नाम दे दिया। एजुकेशन, अरे ग्रेजुएशन है। प्रॉब्लम क्या है, नाइदर do these people, अब इसके भी ऊपर भी हम आएंगे, have time to collect evidences, not they would want it, क्योंकि उनको क्या करना है, इतना थक चुके होंगे एक्सरसाइज करके कि उनको बस नंबर लिख के बढ़ जाना है। तो मियर नंबर पे इसको कर लिया गया है। और दूसरा सबसे बड़ा दिक्कत है, यहाँ पे लोग फॉल्स इंफॉर्मेशन देते हैं। गाड़ी है ना, गाड़ी का वो पीछे चार गाड़ी खड़ी है, दिख भी रही है हमको, पर ना गाड़ी कहाँ हमारे पास, पैदल चलते हैं, गाड़ी वाड़ी कौन रखता है, कहाँ से निकलेंगे गाड़ी से, इतना जाम लगा रहता है। सर आपका एजुकेशन सब बढ़िया सर्टिफिकेट है? अरे पूरा सर्टिफिकेट है, चिंता मत करो, पूरा सर्टिफिकेट है। <clears throat> तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम चल रही है कि we are providing false information. कितने बच्चे, हो सकता है दस हो, अरे दो बच्चे कहाँ आजकल ज्यादा बच्चा है, दो बच्चे हैं बस। गलत information, we are providing false information. <clears throat> There two types of error. अब एरर देखिएगा, चौथा, During statistical exercise, content error and coverage error, which needs to be minimized. People should not be considered as a mere head count, but as citizens having certain basic rights. Therefore, accurate data collection with minimal exclusion should be focused upon. Exclude मत करो, मिनिमल एक्सक्लूजन होना चाहिए। लोगों को लेने का सोचो, तभी सेंसस अच्छा होगा आपका, तभी आपका सेंसस अच्छा होगा। तो कई बार कंटेंट एरर है, कई बार कवरेज एरर है। कवरेज मतलब ये इस लाइन को पूरा फॉलो किया, इधर पंद्रह घर थे, इधर दो तीन घर दिख रहे थे, पर मेरा मन नहीं हुआ जाने का। ये फैक्ट है, हम आपको बता रहे हैं, हमारे घर पे भी लोग आए थे, पर वो हमारे घर से सीधे चार घर छोड़ के गए। क्यों भाई तीन घर नहीं लिए? कौन देख रहा है, अकाउंट कौन कर रहा है? पिछला का डेटा लिखा हुआ तो लिखा हुआ, नहीं लिखा हुआ तो उनको मन भी नहीं कि मैं ऐड करूं। ये फैक्ट है। अच्छा, एक पॉइंट हम आपको यहां पे और देना चाहेंगे, इसमें नहीं लिखा हुआ है। वो पॉइंट ये है मेरा कि जो प्रोफेशनल्स इस एक्सरसाइज को करते हैं वो प्रोफेशनल नहीं है। तो प्रोफेशनल एरर यहां पे ये है कि वो लोग प्रोफेशनल है ही नहीं। They are not having the will, they are not having the incentive to do that extra hard work to get in the right information. उनके पास कोई विल नहीं है, ना उनके पास कोई इंसेंटिव है। ये अगला सबसे बड़ा चैलेंज। अब इन सब सारे चैलेंजेस के बाद बनता है मेरा सेंसस, जिसमें लिटरेसी रेट दिखाया जाएगा अस्सी परसेंट। आपको भाई अस्सी परसेंट लिटरेसी रेट अगर हो जाए तो समझिए क्या बढ़िया चीज हो जाए। कुछ दिन पहले एक रिपोर्ट आ रही थी कि हमारा जो सेक्स रेशियो है वो इतना बदल गया है कि female numbers are more than male, if you remember. कुछ दिन महीने पहले का रिपोर्ट है कि we have now got more females than males. अगर ऐसा है तो आप बस एक दिन दिल्ली मेट्रो में ट्रैवल कर लीजिए। अगर ऐसा है तो आप एक दिन दिल्ली मेट्रो आइए और ट्रैवल कर लीजिए, आप समझ जाएंगे कि इस फैक्ट में कितना एरर होगा। कि I am not saying ये एरर है नहीं, हमें नहीं पता, पर हम अगर ऑब्जर्वेशन करने निकले, आप एक दिन एक काम करिएगा, किसी ऐसी जगह चले जाइए जहां भीड़ आपको लगे, आप वहां पर दो मिनट बैठिएगा, एक बार बस काउंट देखिएगा नजर से, कौन अगर मेरे पास फीमेल ज्यादा होंगी तो मुझे दिखने भी तो चाहिए, मुझे दिखने भी तो चाहिए। बोल देने से, रिपोर्ट दे देने से नहीं होता है। और आजकल तो we know that women empowerment has already happened, people are coming out. घर में थोड़े ना बैठेंगे, घर भी बाहर आएंगे भाई, करियर बनाएंगे अपना। तो कहां है वो, अभी भी दिख क्यों नहीं रहे हैं? और ये छोटा मोटा प्रॉब्लम है जो हर जगह हम लोगों को दिखता है। तो सेंसस जिसको हम एक बहुत बड़े टूल के तौर पे यूज कर सकते थे, उसका पर्पज ही फेल कर दिया कुछ लोगों ने मिलकर कि नहीं बस ये इतने ही पे ही स्थित रहेगा। बहुत बड़ा प्रॉब्लम है ये, इसको हमें समझना पड़ेगा। और एक डेटा पे नहीं जाएंगे भाई। देखिए, गवर्नमेंट अपने ही गवर्नमेंट एजेंसी से सेंसस करवाए, अपने ही गवर्नमेंट से इंप्लीमेंट करवाए, अपने ही गवर्नमेंट से मॉनिटर करवाए, नहीं चलेगा। आपको ऑडिट करना पड़ेगा। And unless and until you have the citizens audit, citizens participation, your governance is a full failure if you do not involve citizens into audit monitoring.
हमें पता ही नहीं चलेगा भाई, गवर्नमेंट खुद का ही जज, खुद का ही लॉयर, खुद का ही एडवोकेसी करेगी तो कैसे पता चलेगा? आप सेंसस करा रहे हो, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया बैठे हैं वो भी चले, सेंसस कमिश्नर बैठे हैं वो भी चले, सब आप ही के लोग हैं। आप इनको बोलोगे एक फैक्ट हटाने में तो ये हो सकता है कुछ लोग रिजिड होंगे पर कुछ लोग तो हटा भी देंगे। We want audit to be there, but isn't that case of exclusion of women in public space and employment? Very correct, very correct. I would say un जब हम लोग women labour force participation rate का बात करते हैं वो तो गिरा हुआ है ही बिल्कुल, वो स्कोर तो एकदम गिरा हुआ है। बट आई वुड से कि कहीं तो दिखेंगे ना आपको। अगर इफ आई एम सेइंग कि female are more than male तो मुझे कहीं तो दिखेंगे ना। आप ट्रेन ट्रेवल कर लो, मेट्रो ट्रेवल कर लो, फ्लाइट में बैठ जाओ, कहीं तो दिखेंगे ना। घर में आप चले जाओ, घर में गांव में आप चले जाओ, गांव में भी आपको यही दिखेगा। तो problem is our datas are not corroborated by any audit. अगर ऑडिट होगा उसका तब पता चलेगा कि सही से किया गया है या नहीं किया गया है, तब पता चलेगा। खैर ये रहा मुद्दा, आइए अगले मुद्दे पे चलते हैं और फिर से आपके लिए तेलंगाना एपी वाटर डिस्प्यूट है। देखिए आपने वाटर का एक थीम लिखा होगा, हम चाहते हैं कि आप उसी थीम में हम लोग जितने वाटर डिस्प्यूट आएंगे वहीं लिख लेंगे। जितने वाटर डिस्प्यूट आएंगे, ये मुद्दा फेडरलिज्म का भी है, पर ये मुद्दा हम लोग वाटर का एक जगह लिख लेंगे तो मेरे लिए बेहतर है। आपने वाटर रिसोर्स की एक थीम बनाई होगी, वहीं पे लिख लेते हैं, ठीक है, वहां पे ज्यादा बेहतर रहेगा and we can write it there only. चलेगा चलेगा। आइए तेलंगाना आंध्र प्रदेश वाटर डिस्प्यूट थोड़ा समझते हैं। भाई आंध्र प्रदेश को बाइफर्केट किया गया और जब बाइफर्केट कर देने के बाद तेलंगाना बनाया गया, तेलंगाना बनाया गया, तो कुछ चीजें रह गई। देखिए गवर्नेंस का कितना बड़ा ये एरर है, या फिर इसको अगर हम बोलें कि डेफिसिट रह जाता है कि हम लोग हर चीज सोच ही नहीं पाते। हमने स्टेट बाइफर्केट किया, हमने बाउंड्री बनाई, पर हमने रिवर शेयरिंग के ऊपर बोला ही नहीं। सोचिएगा मुद्दा कितना गंभीर आगे के लिए छोड़ दिया जाता है। इंटर जनरेशनल डिस्प्यूट इसीलिए बनता है, इंटर जनरेशनल डिस्प्यूट इसलिए बनता है कि पास्ट के एरर से फ्यूचर सफर करेगा। पास्ट में एरर क्या हुआ, आपने स्टेट डिवाइड किया, राज्य डिवाइड कर दिए, पर आपने वाटर शेयरिंग के ऊपर कुछ नहीं बनाया, आपने दो बोर्ड बना दिए बस। हम आपको डिस्कस करते हैं इस चीज को। Telangana and Andhra Pradesh share stretches of Krishna and Godavari. पहले मैप दिखा देते हैं आपको ताकि आपके दिमाग में क्लियर है, आराम से देखिएगा। ये आंध्र प्रदेश है, ये वाला पार्ट, और यहां से अगर आप डिवाइड कर देंगे तो ये मेरा तेलंगाना वाला पार्ट, वो तेलंगाना वाला पार्ट है, and this is your Andhra Pradesh. तो मुझे कृष्णा गोदावरी दोनों दिखेगी, आप देख सकते हैं इसमें आपको देखिए कृष्णा रिवर आपको दिखेगी, this is Krishna river and this is my Godavari river. तो लगभग इस नॉर्थ और साउथ कृष्णा गोदावरी के बीच में आपको लगभग तेलंगाना दिख जाएगा। अब आइए चलते हैं इस पे।
And the Godavari and own their tributaries. तो यहाँ ट्रिब्यूटरी ऑफ कृष्णा गोदावरी है। Both states have proposed several new projects without getting clearance from the river boards, the Central Water Commission and the Apex Council as mandated by the Andhra Pradesh Reorganization Act of 2014. अभी ठहरिएगा, ये जो आंध्र प्रदेश का रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है जिसके तहत ये बाइफर्केशन होने वाला है, mandates for the constitution of an apex council by the central government for the supervision of the functioning of the two boards, that is Godavari River Management Board and Krishna River Management Board. तो बोला एक एपेक्स काउंसिल बना दीजिए जो कि मॉनिटर करेगा the functioning of Godavari River Management Board and Krishna River Management Board. The Apex Council comprises of the Union Water Resource Ministry or Minister and the Chief Ministers of Telangana and Andhra Pradesh. Andhra Pradesh government's proposal, अब देखिए अगर आपके पास नदी है तो आप उससे अपने लोगों का भला करने का हमेशा सोचेंगे। अगर मेरे पास से नदी गुजर रही है मेरे स्टेट से तो I will try to take in more water from it, of course for my people. पर मेरे पास एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ये भी है कि अगर मैं अपर रिपेरियन हूँ, अपर रिपेरियन का मतलब नदी पहले मेरे यहाँ से पास होती है फिर किसी और राज्य में जाती है, अपर हूँ मैं, अपर रिपेरियन, तो मेरा दायित्व तो बनता है एज एन अपर रिपेरियन कि लोअर रिपेरियन स्टेट को भी मैं मदद करूँ। अब यहाँ पे क्या होता है, नहीं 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 मुझे अच्छा खासा पानी चाहिए क्योंकि मेरे यहाँ पे सूखा पड़ रहा है, I have got drought stricken area, I have my farmers here, तो मुझे अच्छा पानी चाहिए, हर किसी का होगा। इसी बात में सबसे बड़ा डिस्प्यूट आता है कि कितना शेयरिंग हो पानी का। तो इस एक्ट ने तो नहीं किया था, अब किया किसने? Andhra Pradesh government proposal to increase the utilization of Krishna water from a section of the river above the Srisailam reservoir. तो आंध्र प्रदेश ने अपने मन से क्या बोला कि मैं श्रीशैलम रिजर्वायर के पहले का पानी और अच्छे से यूज करूँगा, increase the utilization of the Krishna water. Led to the Telangana government filing a complaint. Srisailam reservoir is constructed across the Krishna river. आप देखिए श्रीशैलम हम आपको इमेज में दिखा देते हैं, ये देखिए ये रहा। तो हम लोग ने बोला कि हम इसके पहले का जो पानी है हम अच्छा से यूज करना चाहते हैं, हम बढ़ाना चाहते हैं इसका यूसेज। तो मैंने तो तेलंगाना से पूछा भी नहीं, किसी से पूछा नहीं, मैंने अपना शेयरिंग बढ़ा लिया, अपने मन से मैं करने लगा। यही डिस्प्यूट का कारण बनेगा। अब प्रॉब्लम क्या है कि इस एक्ट ने there is no mention of water shares in the Andhra Pradesh Reorganisation Act 2014, there is no mention. कितना वाटर शेयर होगा इसका कोई मेंशन ही नहीं है। It's a governance failure. Since the Krishna water dispute tribunal award, अब सुनिएगा भाई, तेलंगाना भी आया पर कृष्णा वाटर डिस्प्यूट पुराना है, नाइनटीन नाइंटीज में ट्रिब्यूनल बनता है। आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, इन तीनों के बीच में ऑलरेडी डिस्प्यूट चल रहा था और इसके हिसाब से एक अवार्ड दिया गया जिसमें आंध्र प्रदेश को कुछ रेशो मिला कि आप इतना यूज करो, कर्नाटक इतना, महाराष्ट्र इतना, ये इनको मिल गया। पर तेलंगाना तो बना नहीं था उस समय, तो उसके लिए कोई रिवर नहीं छोड़ा गया, कोई शेयर नहीं छोड़ा गया।
यही अवार्ड आज भी फोकस में है, but it had not made any region wise allocations. At a meeting convened by then Ministry of Water Resources in 2015, the two states had agreed for sharing water in the ratio 34:66. मतलब मैं 34:66 में जो पानी आ रहा है आगे पहले आंध्र प्रदेश में, मान लीजिए अगर 100 पानी आ रहा है आंध्र प्रदेश में तो मैं 34 और 66, 34 goes to my Telangana and 66 goes to my Andhra Pradesh. ये हम लोगों ने म्यूचुअली डिसाइड कर लिया as an ad hoc arrangement with the minutes clearly specifying that it has to be reviewed every year. Now, Telangana demands 50%. Andhra Pradesh, without asking Telangana, has increased it automatically. तो विवाद तो बनेगा, डिस्प्यूट तो बनेगा ही। और इसीलिए प्रॉब्लम यह है कि हम लोग कोशिश तो करते हैं रिसोर्स को क्लेम करने का, यूज करने का, but we are indifferent to others needs. अच्छा, इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल्स भी इसीलिए बनाए जाते हैं। और साफ तरीके से सुप्रीम कोर्ट को मना किया गया है कि आप कृपा करके कोई भी ऐसे इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट में आप ना बोले तो बेहतर है। और ये कॉन्स्टिट्यूशन में ही लिखा है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में ही लिखा है कि कृपा करके आप मत बोलिए, आप इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट में मत बोलिए। क्यों नहीं बोलिए? क्योंकि मैं अपना डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल बनाऊंगा, वो इसको रिजॉल्व कर देगा, आप मत बोलिए। तो कैसे बोलता है सुप्रीम कोर्ट? सुप्रीम कोर्ट इन चीजों में पड़ता है स्पेशल लीव पिटीशन के तहत। स्पेशल लीव पिटीशन के तहत जब आप एक अलग से रिक्वेस्ट लेके जाते हैं तो उसके पास तो कमांड है, under the complete justice norm वो तो कुछ भी कर सकता है, तब वो लेता है इस डेटा को या इस फिगर को, इस केस को। अदरवाइज नॉर्मली सुप्रीम कोर्ट को नहीं मिलना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को बहुत दूर रखना है। तो अब ये किया गया कि आप अभी सबसे दूर रहिए, मैं रिजॉल्व कर दूंगा, but this case has been going on since long now. तो पिटीशन रिव्यू भी वापस से ले भी लिया तेलंगाना ने कि ठीक है कोई बात नहीं, म्यूचुअली डिसाइड करते, पर अभी भी कोई म्यूचुअल डिसीजन हो नहीं पा रहा है। गवर्नेंस का लेथार्जिक एटीट्यूड देखिए कि वाटर इतना इंपॉर्टेंट सोर्स है, आप डिस्प्यूट होने चल सकते हैं, 10 साल से चल रहा है, पर इसको सॉल्व नहीं किया जा रहा है। This is the great problem that is existing. हाँ, उसके तहत आप ले सकते हैं, उसके तहत आप ले सकते हैं, but inter state water dispute tribunal बनेगा जो कि भारत सरकार आर्टिकल 262 को यूज करके बनाएगी और उसको बनाना चाहिए अगर कोई ऐसा डिस्प्यूट आता है तो, जिसके तहत साफ सुप्रीम कोर्ट को मना किया गया कि आप मत बीच में पड़ो, but I can use my SLP, special leave petition, I can go to the Supreme Court taking कि सर वो लोग गलत कर रहे हैं, आपको लेना ही पड़ेगा। तो ये अभी तक का ब्यौरा है, ये अभी तक का ब्यौरा है। So this is what is the dispute going on and over the period of time जैसे जैसे आएगा डिस्प्यूट हम और इसके बारे में डिस्कस करते रहेंगे। पर अभी जो डिस्प्यूट है वो अब आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक एंड महाराष्ट्र के बीच में हो चुका है। पहले 3 थे, अब 4 हो चुके हैं राज्य, बस इतना हमें समझना है।
The paradox of BRICS, its new pathway. The paradox of BRICS, its new pathway. अब आपको बताएं, ये मेरा इंटरनेशनल ऑर्डर भी आप कर सकते हैं इसमें, इंटरनेशनल ऑर्डर, क्योंकि भारत इसमें इन्वॉल्व है तो इसको हमें समझना होगा। ब्रिक्स आपका एक ग्रुपिंग है। जेम्स ओ नील ने इसको कंसेप्चुअलाइज किया था कि Brazil, Russia, India, China and then added South Africa, they are the economies. और जब ये economy चलेगी तो शायद वर्ल्ड को ड्राइव करेगी। ये economy की अभी तक बात थी। किसी ने सोचा नहीं था कि ब्रिक्स इस मुकाम पे पहुंच पाएगा। ब्रिक्स के पहले एक कंसेप्चुअलाइजेशन हुआ था एक आइडिया का जिसका नाम है IBSA, India Brazil South Africa, India Brazil South Africa. पर उन सबको मार करते हुए, सार्क को अलग करते हुए, इब्सा को मार करते हुए ब्रिक्स आगे आ गया। ब्रिक्स बहुत आगे आ गया। कुछ समझना चाहिए हमें। इब्सा की अगर आप बात करें, India Brazil South Africa has been unable to hold its summit since 2011। भाई अगर ये तीन साउथ साउथ कोऑपरेशन वाले मिले, इंडिया ब्राजील साउथ अफ्रीका, तीन साउथ साउथ कोऑपरेशन वाले मिले, तो इनको अच्छा खासा ग्लोबल साउथ कोऑपरेशन को बढ़ाना चाहिए था। पर 2011 से इनका समिट ही नहीं हो पा रहा है। और इसी दौरान अगर आप देखिए, ब्रिक्स का लास्ट 13 सालों में 14 बार सम्मेलन हुआ है, 14 बार सम्मेलन हुआ है। BRICS has focused its attention on both geopolitical and economic issues. ये दोनों पे फोकस किया, जियोपॉलिटिकल भी और किस पे, इकोनॉमिक डायमेंशंस पे भी। लगभग इकोनॉमिक फ्रंट की आप बात करें तो जबरदस्त चीजें लॉन्च किया ब्रिक्स ने। भाई इसने सीधे अपना बैंक खोल दिया, new development bank, Fortaleza declaration, तो फोर्टालेजा डिक्लेरेशन, ब्राजील अपना नया बैंक खोल दिया, न्यू डेवलपमेंट बैंक। बोला कोई दिक्कत नहीं है, मैं चैलेंज करूंगा वर्ल्ड बैंक को, और अब वो फंड करता है प्रोजेक्ट्स को इन कंट्रीज में। इसके पास एक कंटिंजेंट रिजर्व अरेंजमेंट भी है, जैसा आईएमएफ के पास है ना एक रिजर्व अरेंजमेंट, वैसे इसके पास कंटिंजेंट रिजर्व अरेंजमेंट है, एक फाइनेंशियल मैकेनिज्म है to protect against global liquidity problems. In members में अगर किसी को भी लिक्विडिटी प्रॉब्लम हो तो ये कंटिंजेंट रिजर्व अरेंजमेंट लेके खड़ा रहता है ब्रिक्स। तो इंपॉर्टेंस देखिएगा, ब्रिक्स सबड्यू करने लगा ग्लोबल ऑर्डर जो पहले था, वर्ल्ड बैंक को सबड्यू किया, आईएमएफ के खिलाफ, मतलब खिलाफ क्या बोले, उसको सबड्यू करने के लिए खुद अपने आप को आगे किया ब्रिक्स। चाइना का लीड है, इंडिया अच्छा खासा समर्थन करता है, तो ब्रिक्स काफी आगे बढ़ने लगा। न्यू डेवलपमेंट बैंक में अच्छे अच्छे लोग ने समर्थन किया, और प्लस हमारा कंटिंजेंट रिजर्व अरेंजमेंट भी है जिसमें काफी लोग हम लोग को फंड दिए। खैर पर इसमें एक निगेटिव टेंडेंसी भी बनने लगा। हम थोड़ा सा पहले इससे बात कर लें आपसे, फिर इस पे हम आएंगे निगेटिव टेंडेंसी पे। तो, तो लगभग अगर आप ब्रिक्स का देखें, समझें कि ब्रिक्स आगे चल के आने लगा तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में काफी आगे आ गया। लगभग आप देखेंगे जियोपॉलिटिकली काफी एक्टिव हैं इन देशों को अगर आप देखें, ब्राजील, रशिया, अब ब्राजील भी निकल रहा है, अभी तो खामोश था कुछ दिनों से, अब निकल के आने लगा है। रशिया, इंडिया, चाइना तो आप समझ ही सकते हैं, इतना बड़ा एक्सिस बना हुआ है, होता अगर हम लोग कुछ प्रिंसिपल को फॉलो करते। एंड साउथ अफ्रीका, तो इकोनॉमिकली जियोपॉलिटिकली बड़े एक्टिव हैं और इन्होंने अंडरमाइन कर दिया कुछ चीजों को। जैसे अब सार्क तो खत्म ही हो गई कहानी, सार्क तो होता ही नहीं है, इब्सा लगभग नहीं हुआ है 2011 के बाद से, सार्क की कहानी लगभग खत्म कर दी। अब हम लोग जो बात कर रहे हैं बाकी और देशों की, जैसे क्वाड की आप बात कर लें तो क्वाड वार्ड पे तो अकेले भारी पड़ जाएगा, क्वाड के प्रिंसिपल के सामने अकेले भारी भारी पड़ रहा है क्योंकि पहले से है। अब लोगों को लगा इंडिया, ब्राजील, साउथ अफ्रीका को कि अब मेरा यूएन में भी रोल बढ़ जाएगा और मुझे हो सकता है परमानेंट सीट मिल जाए। तो लोगों का भ्रम टूट गया जब इतने साल होने के बावजूद भी चाइना ने सपोर्ट नहीं किया यूएन, अ, इसका सीट का, और चाइना सपोर्ट करेगा भी नहीं, रशिया चाहे ना चाहे चाइना सपोर्ट नहीं करेगा। तो ब्रिक्स का वो जो भ्रम था कि हम लोग एक साथ हैं और हम लोग अब एक साथ ड्राइव कर सकते हैं चीजों को, टूटने लगा। ये सबसे पहली एक निगेटिव टेंडेंसी निकल के आती है। The negative tendency asserted themselves if the IBSA trio within the BRICS expected that China and Russia would fully back their bid to secure membership of the UN Security Council, they were disappointed. They were disappointed. तो एक डिप्लोमेटिक बैंक्रप्सी यहां दिखता है, डिप्लोमेटिक बैंक्रप्सी दिखता है, जिसमें चाइना थ्वॉट कर देगा every effort of India to get the membership. The century's second decade was also the era of China's dramatic economic rise and more importantly, military assertiveness. This disturbed the group's inner balance. China लगभग 2010 के बाद से अलग ट्रेजेक्टरी, जब से शी जिनपिंग है, अलग ट्रेजेक्टरी पे है चाइना। मिलिटरली, जियोपॉलिटिकली ओल्ड फ्रेंड्स को रिवाइव कर रहा है, अलग ट्रैक पे है और यही रहने वाला है अभी, अभी यही रहने वाले हैं। तो इसके कारण भी अब अंदर का डायनेमिक्स थोड़ा हिलने लगा। इंडिया बोला अरे नॉट सो गुड, ब्राजील अलग से ज्ञान देने लगा, साउथ अफ्रीका बेचारा चुप ही बैठा हुआ है अभी बहुत दिन से। अब कौन बोल रहा है, बस Russia China, Russia China, India बस काउंटर कर रहा है। तो ये ग्रुप का इनर बैलेंस खराब होने लगा जब चाइना बहुत एसर्टिव होने लगा। पर इसके बावजूद भी आज भी हमारे पास 19 कंट्रीज हैं जो कि अभी भी ब्रिक्स में जुड़ना चाहते हैं। There are 19 countries that want to enter this BRICS even now. That is the question, why? क्यों ब्रिक्स में आना चाहते हैं, ऐसा क्या हो रहा है? तो हम आपको बताएं, इस समय वर्ल्ड में डी डॉलराइजेशन की बात चल रही है, डी डॉलराइजेशन। इसलिए लोग चाहते हैं ऑल्टरनेटिव ढूंढना। लोग चाहते हैं कि जो वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ ने अपना हेगेमनी बना रखा है उसको तोड़ना। वो कैसे तोड़ेंगे? ब्रिक्स ने ऑलरेडी अपना बैंक बनाया, इसलिए तोड़ सकते हैं।
यूएस और वेस्ट के खिलाफ अगर किसी को बोलना है तो ब्रिक्स काम आएगा, ब्रिक्स काम आ सकता है। इसीलिए लोग अगर अगेंस्ट वेस्ट जाना चाहते हैं या फिर यूएस और वेस्ट के खिलाफ जाना चाहते हैं तो हमें कोई तो ऑल्टरनेटिव चाहिए, ब्रिक्स दिखता है। economy की अगर आप बात करें तो लगभग पूरे यूरोप में, वेस्ट में रिसेशन चल रहा है। ब्रिक्स में अगर आप देखें, Brazil growing well, South Africa growing well and India growing so well. तो economy ड्राइव करता है जियोपॉलिटिक्स और वो कर रहा है। तो लोगों को लग रहा है कि अगर मैं वेस्ट के खिलाफ भी जाऊं तो कैसे जाऊं, तो ब्रिक्स में आप जुड़ना चाहते हैं। और लैटिन अमेरिकन कंट्रीज है जो जुड़ना चाहती है, यूरोप की कंट्रीज है जो कुछ बोल रही है हाँ मुझे ब्रिक्स में आना है, क्योंकि थोड़ा सा वेस्ट से अलूफ फील कर रही होगी। तो ये सब चीजें हैं जो धीरे धीरे शायद ब्रिक्स की तरफ देख रही हैं। अच्छा, सिक्योरिटी इशू अगर आप देखें, वेस्ट हमेशा क्या चाह रहा है, टेक्नोलॉजी आगे बढ़ के न्यूक्लियर चीजों में जाना चाह रहा है। हम लोग इधर क्या चाह रहे हैं, शांति से बैठो, अपना टेंशन मत लो, let's not make such weapons जो कि सबको तबाह कर दे। तो इसके खिलाफ भी हम लोग जाने की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे ब्रिक्स इसीलिए और आगे निकल के आ रहा है क्योंकि culturally long things maybe lot of things are there, तो हम लोग इससे आगे बढ़ सकते हैं। इसीलिए ब्रिक्स आजकल लोगों को अच्छे से दिख रहा है। तो ये इस पूरे एडिटोरियल का यही मुद्दा था और ये आज का हमारा आखिरी टॉपिक भी था। आज अच्छे आर्टिकल्स थे, एडिटोरियल अच्छे थे जो हम लोगों को पढ़ने में मजा भी आया। खैर हम आपको बता दें कि हमारा एक बैच चालू होने वाला है 25 मई से, और सीएमसी कोड आप याद रखेंगे। अगर आपको कोई भी एडमिशन लेना है तो सीएमसी कोड पे आप ले सकते हैं। और अब आप फेथ करना चालू कर दीजिए, ठीक है, फेथ करना अब आप चालू कर दीजिए। We are trying to put in lot of efforts now. Aarambh and foundation batch है हमारा जो कि 2 साल और 1 साल के लिए चालू होने वाला है। आप कोई भी ले सकते हैं सीएमसी कोड पे। You can let me know when you are going to take it, ठीक है। And we have already launched our optionals also. Prelims के तुरंत बाद आप देख सकते हैं, एजुकेटर्स आपके सामने मौजूद हैं, हर सब्जेक्ट ऑलमोस्ट है हमारे पास। और ये हमारा फाउंडेशन सक्सेस प्रोग्राम है, 5 जून से चालू हो रहा है। सीएमसी कोड पे आप यहाँ पे भी लाभ ले सकते हैं। You can take लाभ from CMC code in here also. चलिए, that would be all from my side. Thank you so much, take care, जय हिंद। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, खुश रहिएगा। और निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। आपको बस निरंतर रहना है, सफलता खुद आपके पास आ जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much, take care, जय हिंद, बाय बाय एवरीवन, बाय।